नमस्ते दोस्तों, मैं Akash jain आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। पिछले वीडियोस में हमने दर्शन पाठ और गोमटेश स्तुति के बारे में जाना था। अब हम ये नया वीडियो लाए हैं महावीराष्टक स्तोत्र के ऊपर। संस्कृत भाषा में लिखा गया है और बहुत ही अच्छा स्तोत्र है, बहुत ज़्यादा लोग इसको पढ़ते हैं। इसका अर्थ वस्तुतः थोड़ा कठिन है और पढ़ने में या उच्चारण करने में हल्की फुल्की कठिनाई हो सकती है, लेकिन एक दो बार अगर आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे अथवा इसका अर्थ लगाएंगे तो इसका अर्थ आप आराम से लगा सकते हैं, ज़्यादा कठिन भी नहीं है। इस वीडियो को आप पूरा देखें और इसका पूरा का पूरा अर्थ आप ज़रूर जानें और समझें। हमारे इस चैनल को अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया तो पहले सबसे पहले इसको लाइक कर दीजिए और बेल आइकन दबाइए, जिससे सारे अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहें। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए। वर्तमान शासन नायक चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी की स्तुति परक यह रचना कविवर भागचंद जी भागेंदु द्वारा आठ पद्यों में की गई है और भगवान महावीर के समग्र जीवन आदर्शों को प्रस्तुत करने वाला यह संस्कृत काव्य शिखरणी छंद में लिखा गया है। और शिखरणी छंद बहुत ही अच्छा एक छंद है, जिसको आप गाएंगे तो आपके भाव भी एकदम शिखर पर पहुंच जाएंगे। और प्रत्येक छंद के अंत में ये भावना भाई गई है कि महावीर स्वामी सदा मेरे नयन पथ पर गमन करते रहें, मतलब आंखों में बसे रहें। महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु में। इसमें आठ छंद हैं, इसलिए इसको अष्टक कहते हैं, महावीराष्टक। भगवान महावीर की इसमें स्तुति की गई है। आइए चलते हैं पहले श्लोक की तरफ। यदि ये चैतन्ये मुकुर इव भावाश्चिदचितः समं भान्ति द्रव्य व्ययजनिलसन्तोऽन्तरहिताः जगत्साक्षी मार्ग प्रकटन परो भानुरिव यो महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। इसका अर्थ देखते हैं। यदि ये चैतन्य, जिनके चैतन्य में अर्थात ज्ञान दर्शन में, जिनके ज्ञान में द्रव्य व्यय जनि लसंतः, लसंतः मतलब शोभायमान हो रहे हैं, विलसित हो रहे हैं। द्रव्य व्यय जनि, द्रव्य व्यय और जनि मतलब उत्पाद, जन्म, तो उत्पाद व्यय और द्रव्य से शोभायमान, अंतरहिताः अंत से रहित अर्थात अनंत, चिदचितः भावाः, चिद और अचित, इसमें यहाँ पर बताया है कि चेतन और अचेतन, भावाः मतलब पदार्थ, जिनके चैतन्य रूप केवल ज्ञान में उत्पाद व्यय और द्रव्य से सहित या उत्पाद व्यय द्रव्य से शोभायमान अनंत चेतन और अचेतन पदार्थ मुकुरः इव समम भांति। मुकुरः मतलब होता है दर्पण, आईना, मिरर।
तो कहते हैं कि चेतन और अचेतन पदार्थ दर्पण के समान समम भांति एक साथ समान रूप से प्रकटित हो रहे हैं। अर्थात जो एक सर्वज्ञ भगवान हैं, जगत साक्षी और पूरे विश्व के साक्षी हैं। साक्षी का मतलब होता है कि वो इसके एक साक्षात्कार करने वाले हैं, देखने वाले हैं, परंतु उसमें किसी प्रकार से राग और द्वेष नहीं करते हैं, केवल देखते हैं। तो इस प्रकार से वो वीतराग हैं, क्योंकि उनका किसी के प्रति राग नहीं है। भानु एव यह मार्ग प्रकटन परः, तो कहते हैं भानु मतलब होता है सूर्य, सूर्य इव मतलब समान, सूर्य के समान यह जो प्रकट मार्ग प्रकटन परः, मार्ग को प्रकटित करने में तत्पर हैं, ऐसे महावीर स्वामी में नयन पथगामी भवतु। महावीर भगवान महावीर स्वामी में मेरे नयन पथगामी, नयनों के नेत्रों के पथगामी भवतु होवें, बने रहें। मतलब ये है कि जो जिनके चैतन्य रूप केवल ज्ञान में उत्पाद व्यय ध्रौव्य से सहित चेतन अचेतन पदार्थ दर्पण के समान एक साथ प्रतिबिंबित होते हैं, जो जगत का साक्षात्कार करने वाले हैं और जो सूर्य के समान मोक्ष मार्ग को प्रकटित करने वाले हैं, ऐसे महावीर भगवान मेरी आंखों में बसे रहें। आगे अगले दूसरे श्लोक में कहते हैं, अताम्रं यच्चक्षुः कमलयुगलं स्पन्दरहितं जनान् कोपापायं प्रकटयति वाभ्यन्तरमपि स्फुटं मूर्तिर्यस्य प्रशमितमयि वाति विमला महावीरस्वामी नयन पथगामी भवतु मे। यहाँ पर कहते हैं अताम्रम, ताम्र मीन्स होता है लाल, तो कहते हैं लाल, लाल पने से रहित, लालिमा से रहित, स्पंद रहितम और स्पंदन से रहित, यच्चक्षुः कमल युगलम, जिनके चक्षु मतलब नेत्र, कमल युगलम कहते हैं कि नेत्र रूपी जो कमल हैं, ऐसे दोनों नेत्र आपके कैसे हैं, लालिमा से रहित हैं, उनमें लालपना नहीं है और परिस्पंदन से रहित हैं, अर्थात पलकें नहीं झपक रही हैं, ऐसे नेत्र जनान मनुष्यों को आभ्यंतरम वा अपि कोपापायम प्रकटयति। ये पूरा एक वाक्य है। आभ्यंतरम मतलब भीतरी, अंतरंग, और वा मतलब बहिरंग। अपि कोपापायम क्रोध के अभाव को प्रकटयति प्रकटित करते हैं। आपके जो जो लालिमा रहित आँखें हैं और स्पंद से रहित आँखें हैं, वो भीतरी और अंतरंग जो भीतरी और जो बाह्य जो क्रोध का अभाव है उसको प्रकट करने वाली हैं। यस्य मूर्ति ही, और आपकी जो मुख मुद्रा है, आपके जो शरीर की मुद्रा है, वो स्फुटम प्रशमितमयी, स्पष्ट रूप से प्रशम शांति को धारण करने वाली है। वह अति विमला और वो अत्यंत निर्मल है। ऐसे महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु में, ऐसे भगवान महावीर स्वामी हमेशा मेरी आंखों में बसे रहें। अगला तीसरा श्लोक है, यहाँ पर कहते हैं नमन्ना केंद्राली मुकुटमणि भाजाल जटिलम लसत्पादाम्भोज द्वयमिह यदीयं तनुभृतां भवज्वाला शान्त्यै प्रभवति जलं वा स्मृतमपि महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। अर्थ देखते हैं। नमत ना केंद्राली, यहाँ पर संधि है। नमन ना केंद्राली में तो कहते हैं नमत मतलब नमस्कार करते हुए, ना केंद्र वाली, अली मतलब होती है पंक्ति और ना केंद्र मतलब होते हैं स्वर्ग के इंद्र। तो कहते हैं कि स्वर्ग के इंद्रों की पंक्ति के मुकुट मणि, जो मुकुट हैं उन मुकुटों की मणियों के भा मतलब होती है प्रभा, कांति। उनकी जो जो मुकुट हैं उन मुकुटों की मणियों की जो प्रभा जाल जटिलम, जो प्रभा है, जो कांति है, उस कांति का जाल है, अर्थात कांति का समूह है। मुकुटों की मणियों की कांति के समूह से जटिलम अर्थात व्याप्त, लसत सुशोभित जो शोभायमान है, यदीयम स्मृतम, यदीयम मतलब जिनके, स्मृतम स्मरण किए गए, पादाम्भोजद्वयम, पादाम्भोज, पाद मतलब होते हैं पैर, अम्भोज मीन्स होता है कमल, और कह रहे हैं दोनों, दोनों चरण कमल, अपि इह दोनों चरण, चरण कमल भी, इह मतलब इस संसार में, तनुभृताम शरीरधारियों के, संसारी जीवों के, भवज्वाला शांति संसार रूपी ज्वाला को, संसार रूपी अग्नि को शांति शांत करने के लिए जलम वा प्रभवती, जल के समान कार्य कर रहे हैं, जल के समान कार्य करते हैं। कहते हैं कि आपके जो चरण कमल हैं जिन पर देवों की, इंद्रों की जो पंक्ति है, उस पंक्ति के जो मुकुट हैं, क्योंकि वो झुके हुए हैं तो उनकी मुकुटों की मणियों का प्रकाश उसमें निकल रहा है और सीधे आपके चरणों पर आ रहा है। ऐसे सुशोभित आपके चरण अगर स्मरण किए जाएं तो वो संसारी जीवों की संसार के जो ताप है उस संसार के ताप को नष्ट करने वाले हैं। जैसे अग्नि जल को नष्ट, जैसे जल अग्नि को नष्ट कर देता है।
तो ऐसे महावीर भगवान मेरी आँखों के मार्गगामी बने, अर्थात मेरी आँखों में बसे रहें। अगला चौथा छंद है, यदर्चा भावेन प्रमुदित मना दर दुर इह क्षणादासीत् स्वर्गी गुणगण समृद्धः सुखनिधिः लभन्ते सद्भक्ताः शिव सुख समाजं किमु तदा महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। यहाँ पर कहते हैं यद अर्चा भावेन, जिनकी पूजा के भाव से प्रमुदित मना दरदुरः, प्रमुदित मना मतलब खुश हो करके, आनंदित हो करके, दरदुरः मतलब मेंढक, इह इस लोक में, क्षणात क्षण मात्र में, गुणगण समृद्धा सुख निधि स्वर्गीय आसीत, गुणों की गण मतलब गुणों के समूह से समृद्ध हो गया अर्थात संपन्न हो गया, सुख निधि सुख की निधि वाला हो गया, और स्वर्गीय मतलब स्वर्ग में देव हो, आसीत मतलब हो गया था। जिनकी पूजा के भाव से जो आनंदित मन वाला मेंढक इस लोक में क्षण मात्र में गुणों के समूह से संपन्न सुख की निधि वाला स्वर्ग का देव हो गया था। तदा तब ऐसे में सद्भक्ता आपके जो सच्चे भक्त हैं वे शिव सुख समाजम लभन्ते, अगर आपके सच्चे भक्त शिव अर्थात मोक्ष के सुख को, मोक्ष का जो सुख का समूह है उसको लभन्ते प्राप्त करते हैं, तो किमु मतलब क्या आश्चर्य है, कोई आश्चर्य नहीं है। ऐसे महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु में, ऐसे महावीर भगवान मेरे आंखों में बसे रहें। पांचवा छंद है, यहाँ पर कहते हैं कनत स्वर्णाभासोप्यपगत तनुर्ज्ञान निवहो विचित्रात्माप्येको नृपतिवर सिद्धार्थ तनयः अजन्मापि श्रीमान् विगत भवरागोद्भुत गतिर महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। इसमें कहते हैं कनत स्वर्णाभासः अपि, अर्थात कि कनत स्वर्णाभासः चमकते हुए सोने के समान, आभासः मतलब कांति वाला होने पर भी, अपगत तनु आप अपगत तनु अर्थात शरीर से रहित हैं, अर्थात आप ज्ञान निवहा अर्थात ज्ञान शरीरी हैं। विचित्र आत्मा अपि विचित्र आत्मा होकर के, अनेक आत्म स्वरूप होकर के, पर्यायों की अपेक्षा या गुणों की अपेक्षा आप अनेक आत्म रूप हैं, फिर भी आप एक, आप एक हैं। नृपतिवर सिद्धार्थ तनया, जो श्रेष्ठ राजा हैं, ऐसे सिद्धार्थ राजा के आप तनय मतलब पुत्र हैं।
अपि अजन्म, और उसके बावजूद भी आप अजन्म अर्थात जन्म से रहित हैं। श्रीमान अपि, आप श्री मतलब लक्ष्मी से सहित होकर भी विगत भव राग मतलब संसारिक राग से आप रहित हैं। अद्भुत गति, आपकी तो गति ही अद्भुत है, अर्थात आप तो विचित्र हैं। ऐसे महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु में, ऐसे महावीर भगवान हमेशा मेरी आंखों के सामने बने रहें। छठवां छंद है, उसमें कहते हैं, यदि या वाग्गंगा विविध नय कल्लोल विमला बृहज्ञानाम्भोभिर्जगति जनतां या स्नपयति इदानीमप्येषा बुधजनमरालैः परिचिता महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। यहाँ पर कहते हैं, यदि या वाग्गंगा, जिनकी वाक गंगा वाणी रूपी गंगा, विविध नय कल्लोल विमला, विभिन्न प्रकार के नए रूपी कल्लोल मतलब तरंगों से, लहरों से विमला विमलित है, निर्मल है। बृहद ज्ञानाम्भोभि, बृहत मतलब बहुत विशाल, ज्ञानाम्भोभि ज्ञान रूपी जल से जगति इस संसार में जनताम जनता के प्राणियों को स्नपयति नहलाती है। जिस प्रकार गंगा लोगों को नहलाती है, उसी प्रकार आपकी वाणी रूपी गंगा जो नए रूपी लहरों से उज्जवल है, निर्मल है, वो ज्ञान रूपी जल से इस लोक में जनता को, लोगों को नहलाती है। या और वह जो गंगा है, इदानीमपि वर्तमान काल में भी, एषा यह बुधजन मरालैः, मराल मतलब होता है हंस, तो कहते हैं बुधजन अर्थात विद्वान जो लोग हैं, विद्वज्जन रूपी हंसों से परिचिता अर्थात परिचित हो रही है, क्योंकि विद्वानों के द्वारा ही हम जिनवाणी को या जो हमारी द्वादशांगमयी जिनवाणी है उसको जान पाते हैं, शास्त्रों को समझ पाते हैं। तो कहते हैं कि वो जो जिनवाणी है वो विद्वज्जन रूपी हंसों से परिचित हो रही है। ऐसे महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु में, ऐसे महावीर भगवान मेरी आंखों के सामने हमेशा बने रहें। सातवें श्लोक में कहते हैं, अनिर्वारोद्रेकस्त्रिभुवन जयी काम सुभटः कुमारावस्थायामपि निज बलाद्येन विजितः स्फुरन्नित्यानंद प्रशमपदराज्याय सजिनो महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे।
यहाँ पे कहते हैं, स्फुरन नित्यानंद प्रशम पद राज्याय। स्फुरन मतलब स्फुरित होते हुए, चमकते दमकते हुए, नित्य आनंद प्रशम पद राज्याय, नित्य निरंतर आनंद वाले और प्रशम पद राज्याय, और प्रशम मतलब शांत, पद राज्याय जो शांत राज्य है अर्थात जो मोक्ष रूपी राज्य है उसको निज बलात्, जिन्होंने अपने स्वयं के बल से, आत्मबल से, ये न जिन्होंने कुमारावस्थायाम, कुमार अवस्था में ही, किशोरावस्था में ही, अपि अनिर्वारोद्रेकः और दुर्निवार वेग वाला, जिसको, जिसका कोई निवारण नहीं कर सकता, ऐसे उद्रेक वाला, त्रिभुवन जयी और तीनों लोगों को जीतने वाला, काम सुभटः और काम रूपी जो महान सुभट मतलब एक योद्धा है, उस महान योद्धा योद्धा ने, योद्धा को विजितः आपने जीत लिया है। सह जिनः वह जिन महावीर भगवान नयन पथगामी भवतु में। यहाँ पर कहते हैं कि जिस आपने प्रशांत शिवपद को पाने के लिए, जो आनंद स्वरूपी मोक्ष पद है उसको पाने के लिए आत्मबल से किशोरावस्था में ही आपने जो दुर्निवार वेग वाला है और जो तीनों लोगों को जीत चुका है, एक कुशल योद्धा है, उस काम को, इच्छा को, काम वासनाओं को आपने कुमारावस्था में ही जीत लिया था, अर्थात आप इंद्रिय जयी हैं। इस प्रकार से यहाँ पर बता रहे हैं। तो ऐसे वे महावीर भगवान नयन पथगामी भवतु में, मेरी नेत्रों के मार्गगामी बने रहें। आठवें और अंतिम छंद में कहते हैं, महामोहातंक प्रशमन पराकस्मिक भिषंग निरापेक्षो बंधुर्विदित महिमा मंगलकरः शरण्यः साधूनां भवभयभृतामोत्तम गुणो महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। यहाँ पे कहते हैं महामोहातंक प्रशमन पराकस्मिक भिषंग कि महामोह आतंक, जो महामोह रूपी जो आतंक अर्थात एक रोग है, दुख है, उसको प्रशमन अर्थात शांत करने में पराकस्मिक भिषंग आप तत्पर और आकस्मिक भिषक हैं, अर्थात आप इमरजेंसी वाले डॉक्टर हैं, आकस्मिक रूप से आप उसका निवारण कर देते हैं। निरापेक्ष बंधु, और आप बंधु हैं, मित्र हैं, तो भी आप निरापेक्ष, बिना किसी अपेक्षा वाले बंधु हैं, क्योंकि संसार में जो बंधु भाई लोग देखे जाते हैं ये तो एक दूसरे से कोई ना कोई अपेक्षा करते हैं। विदित महिमा, जिनकी महिमा सभी को ज्ञात है, सभी लोग जिनकी महिमा के बारे में जानते हैं। मंगल कर, जो मंगल कर हैं, मंगलकारी हैं। भव भय भृताम, और संसार के दुखों से डरे हुए जो लोग हैं, जो संसार के भय से भरे हुए हैं, ऐसे साधु नाम सज्जन लोगों को, साधुजनों को शरण्यः शरण देने वाले हैं, उत्तम गुण और उत्तम गुण वाले हैं, ऐसे महावीर स्वामी मे नयन पथगामी भवतु, ऐसे महावीर भगवान मेरे नयनों के सामने बने रहें, मेरी आंखों में बसे रहें। अगले और अंतिम श्लोक में कहते हैं, महावीराष्टकं स्तोत्रं भक्त्या भागेन्दुना कृता। महावीराष्टकं स्तोत्रं भक्त्या भागेन्दुना कृतं या पठेत् शृणुयाच्चापि स याति परमां गतिम्। यहाँ पर कहते हैं भागेन्दुना अर्थात भागचंद कवि के द्वारा भक्त्या भक्तिपूर्वक कृतम महावीराष्टकम स्तोत्रम, यह महावीराष्टक स्तोत्र लिखा गया है, किया गया है। इसको भागचंद्र कवि ने लिखा है। यह पठेत च शृणुयात अपि, जो इसको पढ़ता है और शृणुयात अपि और सुनता भी है, स परमाम गतिम याति, वह परम और मोक्ष गति को प्राप्त कर लेता है। इस प्रकार से हमने यहाँ पर महावीराष्टक जो एक काफ़ी प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण स्तोत्र है जिसमें भगवान महावीर की स्तुति है, उसके अर्थ को जाना और समझा। अगर ये आपको अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए जिससे सारे वीडियो अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नमस्कार, मिलते हैं अगले ही ऐसे किसी महत्वपूर्ण वीडियोज़ में।